Welcome guys, welcome back to your own channel options guide. तो स्वागत है आपका एक और शानदार डेली मार्केट वीडियो में। आज भी मार्केट में कंटिन्यूस फॉल देखने को मिला, ओवरऑल मार्केट का ट्रेंड नेगेटिव ही चल रहा है। एंड देखो मार्केट डेली फॉल ज़रूर कर रही है, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट है कि आपको एंट्री मिलना। आज के लिए भी जो मैंने आपको कल सेटअप बताया था परफेक्टली उसी सेटअप पे मार्केट ने काम किया है। बस सारी कहानी पता है क्या है, ट्रस्ट एंड ट्रेड की। सेटअप पे मार्केट आती है, लेवल्स को ब्रेक करती है, लेकिन क्या लेवल पे मार्केट के रिएक्शन के बाद आप ट्रेड ले पाते हो या नहीं, या आप रैंडम रिवर्सल की बात कर रहे हो इस मार्केट में, वही सारा आपका प्रॉफिट और लॉस डिसाइड करती है। और सेटअप पे आपको कॉन्फिडेंस आना भी चाहिए, क्योंकि डेली परफेक्ट सेटअप मैं आपको ऑलमोस्ट फोर ईयर से दे रहा हूँ। तो सेटअप के अकॉर्डिंग तो अच्छा खासा प्रॉफिट आपने बनाया होगा, फिर भी कमेंट्स में बता देना कैसा आपका ओवरऑल दिन रहा। डिटेल में आज की इंट्राडे मार्केट भी देखेंगे एंड कल के लिए भी सेटअप की बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले चैनल पे नए हैं, आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो क्या करना है, फटाफट सब्सक्राइब ज़रूर कर लें अगर आप डेली ऐसे वीडियो मिस नहीं करना चाहते। चलिए एनालिसिस पार्ट पे आते हैं। सबसे पहले Nifty की बात करते हैं। आप देखिए Nifty में ओपनिंग थोड़ी गैप डाउन हुई थी, पहली दो कैंडल्स ग्रीन बनी है। लेकिन मैंने आपको क्या बताया था, लेकिन मैंने आपको क्या बताया था, देखो अगर मार्केट को बुलिश होना है या आपको बुलिश ट्रेड बनाने तो आपको वेट करना है ट्वेंटी फोर थाउजेंड के ब्रेकआउट का। क्लियर एक पोजिशनल लेवल है, थाउजेंड का मल्टीपल है, साइकोलॉजिकल लेवल है, ऑप्शन चेन में रेजिस्टेंस थी, मल्टीपल चीज़ें बताई थी कि यहाँ रेजिस्टेंस है, ये ब्रेक होगी तो रैली आएगी। और डाउन साइड बताया था ट्वेंटी थ्री एट हंड्रेड लेवल, अगर ये लेवल लोअर साइड ब्रेक हुआ तो मार्केट नेगेटिव होगी और मार्केट में फॉल आएगा। सिंपल ये सेटअप बताया था। होता क्या है, मॉर्निंग में ही हम ट्वेंटी थ्री एट हंड्रेड को कंफर्मेशन के साथ ब्रेक कर देते हैं, लेवल पे एक बार रिट्रेस भी करते हैं, तो ट्रेड क्लियर था। लेवल ब्रेक भी किया है मार्केट ने लोअर साइड, लेवल पे मार्केट ने रिट्रेस भी किया है, तो नेगेटिव डायरेक्शन का ही ट्रेड बनाना ये क्लियरली बताया था। लेवल लोअर साइड ब्रेक होगा तो नेगेटिव ट्रेड बनेगा। और फिर वही फॉल देखने को मिला है, slow and steady fall. In fact super trend पे भी एक बार मार्केट ने रिट्रेस किया और वहां से फिर फर्दर फॉल आया है। ओवरऑल बहुत फास्ट फॉल नहीं था, लेकिन बड़ा फॉल ज़रूर था, क्योंकि टोटल लेवल से ऑलमोस्ट थ्री हंड्रेड पॉइंट्स का फॉल आया है। ट्वेंटी थ्री फाइव हंड्रेड तक हमने फॉल किया है, तो अच्छे खासे ट्रेड्स आप बना सकते थे सेटअप से। ऑलमोस्ट टॉप जो हमारे लेवल है उसी के आसपास लगा। मॉर्निंग में ही आपको ट्रेड मिला, डायरेक्शन बहुत ही क्लियर थी, सुपर ट्रेंड नेगेटिव है, लेवल के बिलो है, तो डायरेक्शन तो नेगेटिव ही है। अगर आप बुलिश ट्रेड बना रहे हो, मैंने कोई सपोर्ट नहीं बताया था, मैंने आपको सिंपली कहा था ट्रेलिंग स्टॉप लॉस यूज़ करना है और फॉल को कैच करना है, कोई सपोर्ट का लेवल नहीं है। और डे एंड में तो सुपर ट्रेंड से भी आप एक बहुत अच्छा ट्रेड बना सकते थे, तो सेटअप परफेक्ट था। होप आपने नेगेटिव मार्केट के लिए ट्रेड्स बनाए होंगे और ठीक ठाक प्रॉफिट भी बनाया होगा। Nifty में अच्छा दिन था। Bank nifty में भी सिमिलर कहानी थी। Bank nifty में भी जो सेटअप बताया था उसने परफेक्टली वर्क किया। आप देखो bank Nifty में मॉर्निंग में एक बार अपसाइड मूव करने की हम कोशिश करते हैं, लेकिन मैंने आपको क्या बताया था भाई, 51,300 बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल है। डेली समझाता हूँ इस लेवल की तो इंपॉर्टेंस। अगर bank nifty को बुलिश होना है तो इस लेवल का ब्रेकआउट चाहिए होगा, तब bank nifty में रैली आएगी और बड़ी रैली आएगी, क्योंकि पहला ही टारगेट डायरेक्टली 51,800 का है, डायरेक्ट 500 पॉइंट्स का टारगेट है। तो अगर ये लेवल ब्रेक हुआ तो बड़ी रैली आएगी, लेकिन कब आएगी? जब ये लेवल ब्रेक होगा। मार्केट लेवल पे गई है, वहाँ रेजिस्टेंस फेस करती है, फिर डिप कर जाते हैं। लोअर साइड क्लियरली बताया था 50,950 के बिलो मार्केट नेगेटिव होगी और मार्केट में फॉल आएगा। ये लेवल लोअर साइड ब्रेक भी हुआ, लेवल पे मार्केट ने रिट्रेस भी किया और फिर स्लो थोड़ा टाइम तो मार्केट रेंज में थी, लेकिन जैसे ही यहाँ सुपर ट्रेंड को दोबारा टेस्ट किया ना, एक बड़ा फॉल फिर यहाँ से देखने को मिलता है। यहाँ भी क्लियर था, इस लेवल के बिलो मार्केट नेगेटिव है, मार्केट ने फॉल करने में टाइम ज़रूर लगाया, जब तक सुपर ट्रेंड को टेस्ट नहीं किया फॉल नहीं आया, लेकिन फाइनली टेस्ट किया तो एक बड़ा फॉल देखने को मिला यहाँ भी, और हम 50,000 के बिलो भी गए हैं इंट्राडे में, तो यहाँ भी एक 1000 पॉइंट्स का फॉल आया है। अच्छा खासा प्रॉफिट आप यहाँ भी बना सकते थे सेटअप से। सेटअप बिल्कुल परफेक्ट था, बस वही चीज़ है, सेटअप को डेली आपको फॉलो करना पड़ेगा, ठीक है। दोनों ही जगह जो चीज़ हमने डिस्कस की थी नेगेटिव मार्केट की, वही नेगेटिव मार्केट थी और वही फॉल आया। अब कल के लिए डायरेक्टली डिस्कस कर लेते हैं। और आज bank nifty की एक्सपायरी थी और आज लास्ट वीकली एक्सपायरी थी bank nifty की। अब नेक्स्ट वीक से ये जो सारी एक्सपायरीज है ना, ये ख़त्म होने वाली है। ये सारे इंडेक्स की एक्सपायरी है, सिर्फ Nifty और सेंसेक्स की एक्सपायरी बच जाएगी और बाकी सारे इंडेक्स की एक्सपायरी खत्म होने वाली है नेक्स्ट वीक। तो इस चीज़ का भी ध्यान रखें, आज bank nifty की लास्ट एक्सपायरी थी वीकली वाली, अब सिर्फ मंथली एक्सपायरी होगी bank nifty में। अब आज का दिन हो चुका है, कल के लिए सेटअप डिस्कस करते हैं कहाँ तक फर्दर फॉल आ सकता है। Nifty तो नेगेटिव चल ही रहा है, पहले Nifty की बात करते चलो। डे लो 23,500 के आसपास ही लगा है, ये कल के लिए पहला लेवल है एंट्री का। अगर ये ब्रेक होगा फर्दर फॉल आएगा मार्केट में, मार्केट नेगेटिव होगी और टारगेट के लिए फिर से ट्रेलिंग स्टॉप लॉस यूज़ करेंगे। वैसे हमारे पास टारगेट है 23,300, 200 पॉइंट्स का टारगेट तो है, तो ट्रेलिंग स्टॉप लॉस जरूर यूज़ कर लेना क्योंकि बड़ा टारगेट है। लेकिन एंट्री कब बनेगी डाउन साइड की? जब 23,500 लोअर साइड ब्रेक होगा। अपसाइड ट्रेड कब बनेगा? 23,800 तो बहुत दूर है भाई साहब, क्या इतना वेट करना है? नहीं, इतना वेट नहीं करेंगे, वेट करेंगे सुपर ट्रेंड के अपसाइड ब्रेक होने का। सुपर ट्रेंड का लेवल है 23,630। जब 23,630 अपसाइड ब्रेक होगा ना तो Nifty में रैली आएगी, Nifty बुलिश होगा और टारगेट होगा 23,800। तो ट्रेड समझो कल के लिए Nifty में 23,500 के बिलो Nifty नेगेटिव होगा फर्दर, क्योंकि न्यू लो बनाएगी मार्केट, मार्केट में और वीकनेस है, फिर मार्केट में और फॉल आएगा। और सुपर ट्रेंड अगर अपसाइड ब्रेक होता है कंफर्मेशन के साथ तो मार्केट बुलिश है हमारे लिए Nifty में और रैली आएगी और टारगेट होगा 23,800। सिंपल सेटअप है, दोनों side trailing stop loss use कर लेना, एंट्री का ध्यान रखना। 23,800 के बिलो मार्केट नेगेटिव और 23,630 के अबव मार्केट पॉजिटिव और बुलिश है, और दोनों ही साइड कंफर्मेशन के साथ लेवल ब्रेक होना चाहिए तभी आपको ट्रेड बनाना है। क्लियर है, सिंपल है। Nifty का चार्ट्स पे सेटअप इतना ही सिंपल है, बस फॉलो करना है। आज भी तो सिंपल ही बताया था ना, 23,800 लोअर साइड ब्रेक होगा तो फॉल आएगा। Bank nifty में 50,950 लोअर साइड ब्रेक होगा तो फॉल आएगा। दोनों लेवल्स ब्रेक हुए और फॉल आया। बस वेट करना है राइट ट्रेड का, रैंडम ट्रेड मत लेना, इतना ध्यान रख लेना, ठीक है। Nifty का चार्ट्स पे एनालिसिस हो गया, अब ऑप्शन चेन देख लेते हैं एक बार। टोटल ओआई अभी भी बेयरिश है, लेकिन एक चीज नोटिस करोगे, कल डबल ओआई था, आज वो डबल ओआई नहीं है। एटलीस्ट 41 लाख है पुट साइड, कॉल साइड 75 लाख, तो ओवरसोल्ड से ना थोड़ा डाटा ठीक हो रहा है। लेकिन कल एक्सपायरी भी है Nifty की, तो उसका भी ध्यान रखना है, इसलिए भी हो सकता है ऐसी पोजीशंस बन रही है। फिर भी ऑप्शन चेन क्या बता रही है लेवल्स में, 23,500 पे सपोर्ट है, जो मैंने चार्ट्स पे भी आपको बताया, सपोर्ट है 23,500 पे, ये सपोर्ट ब्रेक होगा तो फॉल आएगा। हाँ, एक करेक्शन है, अभी जो चार्ट्स पे सेटअप डिस्कस किया उसमें एक करेक्शन है, अभी आपको बताऊंगा, थोड़ा सा वेट कर लेना। 23,500 तो वही है, सेम लेवल चार्ट्स पे भी मैंने डिस्कस किया, ऑप्शन चेन भी सेम बता रही है, ये सपोर्ट है, अगर ये ब्रेक हुआ तो फॉल आएगा। अपसाइड रेजिस्टेंस ऑप्शन चेन में 23,600 पे नहीं है, दोनों साइड सेम हुआ ही है, एग्जैक्ट सेम हुआ ही है, 1,30,000 है दोनों साइड हुआ ही, तो यहाँ रेजिस्टेंस नहीं है। 23,700 पे भी रेजिस्टेंस नहीं है, क्यों? क्योंकि एक्सपायरी वाले दिन 60,000 का ओआई भी कम होता है, तो resistance as per option chain 23,800 पे है, जो आज हमारा फॉल के लिए एंट्री पॉइंट था ना, ऑप्शन चेन बता रही है कि अपसाइड अगर कहीं मार्केट स्ट्रगल कर सकती है रैली में तो वो 23,800 पे करेगी। तो वही मैंने आपको कहा, टारगेट हमारा ये होगा अगर मार्केट अपसाइड मूव करने लगती है। ऑप्शन चेन कल के लिए ये रेंज बता रही है, मेजर सपोर्ट 23,500, अगर फॉल करने लगे इसके बिलो बड़ा फॉल आएगा, और रैली करने लगे तो रैली में हमारा टारगेट होगा 23,800। लेकिन एंट्री पॉइंट क्या होगा उसमें थोड़ा सा चेंज है। होप ऑप्शन चेन पे डाटा क्लियर है। एक बार Nifty का चार्ट दोबारा देख लो, एक चीज़ मैं क्लियर कर देता हूँ। मैंने आपको लेवल बताया 23,630, लेकिन 630 यूज़ नहीं करेंगे, कल यूज़ करेंगे 23,650, क्योंकि हम एक्सपायरी वाले दिन फिफ्टीज़ के लेवल यूज़ करते हैं। तो जब 23,650 अपसाइड ब्रेक होगा तो Nifty में रैली आएगी, Nifty बुलिश होगा। थोड़ी सी करेक्शन है, ध्यान रख लेना इस चीज़ को, एंड हो सके तो कमेंट भी कर देना 23,650 अपसाइड बुलिश लेवल कमेंट में, ताकि आपको याद भी रहे। एंड अगर किसी ने ये वीडियो स्किप कर दिए, वो कमेंट्स पढ़ रहा है, तो उससे भी इसे आइडिया हो जाए कि भाई ये वाला लेवल है, तो इसलिए एक बार कमेंट ज़रूर कर देना। होप ये करेक्शन क्लियर है। 23,650 कल हम यूज़ करेंगे क्योंकि एक्सपायरी है Nifty की वीकली वाली, ठीक है। ये एक करेक्शन थी जिसका आपको ध्यान रखना है। अब Nifty का सेटअप क्लियर है, bank nifty पे आ जाते हैं। यहाँ क्या करना है, लेवल्स क्या है हमारे पास, है ऑलरेडी लेवल्स, ध्यान से समझ लो। इमीडिएट सपोर्ट यहाँ पे हमारा जोन है 49,900 से 50,000 का, ठीक है। उसके बाद 49,700, 49,500 एंड 49,230, ये सारे लोअर साइड लेवल्स हैं। अपसाइड 50,230 लेवल तो है ही, लेकिन इसके अबव सुपर ट्रेंड तो सेल साइन है, तो इसको यूज़ नहीं करेंगे, अपसाइड यूज़ करेंगे 50,450।
उसके बाद 50,735, उसके बाद 50,950 लेवल। ट्रेड समझो, 50,000 को डे एंड में मार्केट ने होल्ड किया है, तो कल अगर मार्केट 50,000 को लोअर साइड ब्रेक करती है bank nifty में, bank nifty में फिर फॉल आएगा, bank nifty फिर नेगेटिव होगा और bank nifty में और वीकनेस है, ये लोअर साइड लेवल्स हमारे फिर टारगेट होंगे। क्लियर? बेयरिश ट्रेड बनेगा 50,000 के बिलो। बुलिश ट्रेड 50,230 के अबव नहीं बनेगा क्योंकि सुपर ट्रेंड सेल साइन के साथ है। बुलिश ट्रेड bank nifty में बनेगा 50,450 के अपसाइड ब्रेकआउट के बाद, तब आपको बुलिश ट्रेड बनाना है, रैली के लिए ट्रेड बनाना है bank nifty में, और टारगेट 5735 पहला और उसके बाद 50,950 नेक्स्ट लेवल और टारगेट होने वाला है। लेकिन एंट्री क्लियर है, 50,000 के बिलो मार्केट नेगेटिव और 50,450 के अबव मार्केट पॉजिटिव और बुलिश है bank nifty में। सिंपल सेटअप है, लेवल के ब्रेक होने का वेट करना है, फिर ट्रेड बनाना है और रैंडम ट्रेड स्पेशली इस मार्केट में नहीं करने हैं। ये मार्केट बहुत ही ज़्यादा रिस्की है क्योंकि जब मार्केट कंटिन्यूस फॉल करती है ना तो लोग डिप से रिवर्सल ट्राई करते हैं रैंडम, और अभी ऐसा कोई डिप नहीं आ रहा है जहां से रिवर्सल का कोई साइन मिल रहा है। पोजिशनली भी हमारा दूर का ही टारगेट है, तो अभी कोई नियर बाय पोजिशनल सपोर्ट भी नहीं है, इसलिए कोई रैंडम रिवर्सल ट्राई नहीं करना है। जब तक वो मोस्ट इंपॉर्टेंट लेवल ना हो तब तक कोई रैंडम रिवर्सल ट्राई नहीं करना है, सेटअप को ही फॉलो करना है आपको। होप सारी चीज़ें क्लियर है। अब वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना, चैनल पर नए तो क्या करना है, सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें।